हमारे आसपास कई तरह के पेड़ पौधे उगते हैं। हम कई पौधों के नाम जानते हैं और उन्हें पहचानते हैं, पर कई पेड़ ऐसे भी हैं जिन्हें हम शायद रोज़ देखते हैं पर उनके नाम नहीं जानते होंगे। आज के वीडियो में हम कई सारे पेड़ों के बारे में जानेंगे जो हमारे देश में पाए जाते हैं। आइए देखते हैं कि क्या आप इन पेड़ों को पहचान पाएँगे या नहीं। तो ये रही हमारी पहली पिक्चर। आप सभी बच्चे इस पेड़ से शायद वाकिफ होंगे और शायद इसका नाम भी जानते होंगे। इस पेड़ पे लगे फलों को देखकर तो शायद कोई भी बता सकता है कि यह केले का पेड़ है। जरा इस पेड़ के पत्तों को तो देखिए, वो कितने बड़े हैं। आइए उन्हें जरा पास से देखते हैं। इस पेड़ के पत्ते दक्षिण भारत में खाना परोसने के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं। और ये है हमारा दूसरा पेड़। क्या आप सभी इस पेड़ को पहचानते हो? इस पेड़ को बनियन ट्री भी कहते हैं। बनियन ट्री एक ऐसा पेड़ है जो दूसरे पेड़ों पर उगता है। अब इसका बीज दूसरे पेड़ों के दरारों के बीच में या फिर वहाँ के छेदों के बीच में घुसता है, तभी वहाँ उगना शुरू कर देता है। द इंडियन बनियन इंडिया का नेशनल ट्री भी है। चलिए इस पेड़ के पत्तों को देखते हैं। ये देखते हैं कुछ ऐसे और पीछे से कुछ ऐसे और इसके फल कुछ ऐसे दिखते हैं। आपने शायद चिड़ियाओं को इस फल को खाते हुए भी देखा होगा। हमारा तीसरा पेड़ है ताड़ के पेड़। जरा इस पेड़ के पत्तों को तो देखिए, वो कितने बड़े हैं। ताड़ के पेड़ों से हमें बहुत सारी चीजें मिलती हैं। अब इस ताड़ के पेड़ से हमें क्या-क्या मिलता है? जैसा आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि ये औरत कैसे पेड़ पर चढ़ी हुई है। और देखिए यहाँ पे इन्होंने पेड़ पे ये क्या लगा रखा है।
ताड़ के पेड़ से हमें खाने पीने की बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं और अभी इस पेड़ पर चढ़कर टोडी इकट्ठा कर रही हैं। टोडी हमें ताड़ के पेड़ों से मिलती है और इसे खाने पीने के इस्तेमाल में इस्तेमाल किया जाता है। और ये आई हमारी अगली पिक्चर। क्या आप इस पेड़ पे लगे फलों को देखकर पहचान सकते हैं कि ये कौन सा पेड़ है? इस पेड़ पर जो फल लगा हुआ है, शायद वो सभी को बहुत पसंद होगा। ये आम का पेड़ है। आम के पेड़ पर उगने वाले पत्ते कुछ इस तरह से दिखते हैं। बारिश के मौसम में हमें आम के पेड़ पर ऐसे लाल पत्ते भी दिखने को मिलते हैं। ये लाल पत्ते पेड़ पर नए नए ही उगे होते हैं और जैसे जैसे ये पेड़ बड़ा होगा, ये पत्ते हरे हो जाएँगे। अब हमारे पास है ये अगला पेड़। ये नीम का पेड़ है। शायद ये पेड़ आपने अपने घर के आसपास देखा होगा, पर इसका नाम नहीं पता होगा या इसे पहचान नहीं पाए होंगे। नीम के पेड़ के पत्ते कुछ ऐसे होते हैं। नीम का पेड़ दवाइयाँ बनाने के काम भी आता है। इसका इस्तेमाल कीटनाशक के तौर पे भी होता है। शायद इस पेड़ को भी आप सबने अपने घर के आसपास देखा होगा। भारत में कई लोग इस पेड़ की पूजा भी करते हैं। ये पेड़ भारत में काफ़ी आसानी से पाया जाता है। इस पेड़ का नाम पीपल है। आप सभी बच्चों ने पीपल के पेड़ के बारे में तो सुना ही होगा। इस पेड़ की मदद से कई सारी दवाइयाँ भी बनाई जाती हैं। पीपल के पेड़ के पत्ते दिखते हैं कुछ ऐसे। आप सभी ने शायद टी प्लांट के बारे में सुना होगा या सबने चाय के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन चाय बनती कैसे है और हमें चाय पत्ती मिलती कहाँ से है? तो हमें चाय मिलती है टी प्लांट से। टी प्लांट के पत्ते दिखते हैं कुछ ऐसे।
इन्हीं पत्तों को तोड़ तोड़ कर चाय पत्ती बनाई जाती है, जिससे हमारे घर में स्वादिष्ट चाय बनती है। इस पौधे के बारे में शायद आप सब जानते होंगे। यह है तुलसी का पौधा। तुलसी का पौधा भारत में कई लोग अपने घर पर उगाते हैं। तुलसी का इस्तेमाल कई सारी बीमारियों को ठीक करने में भी किया जाता है। तुलसी के पेड़ के पत्ते दिखते हैं कुछ ऐसे। यह पत्ते बहुत छोटे होते हैं। क्या आप सबने केसर के बारे में सुना है? खाने पीने की चीज़ों में इस्तेमाल होने वाली केसर कहाँ और कैसे उगती होगी? यह है केसर के खेत की एक तस्वीर। क्या आप इन सबको ये फूल चुनते हुए देख सकते हैं? इन फूलों को इकट्ठा करके क्या बनता होगा? केसर। देखिए इस फ़ोटो में कैसे केसर को इन फूलों से निकाला जा रहा है। इस फूल को शायद सबने देखा होगा, नहीं तो इस फूल के बारे में सबने पक्का सुना होगा। यह है लोटस प्लांट। लोटस प्लांट के पत्तों को तो देखिए जरा, ये कैसे होते हैं। यह पत्ते बाकी किसी भी पेड़ से काफ़ी अलग दिखते हैं और यह लोटस के प्लांट को पानी के ऊपर रहने में भी मदद करते हैं। देखिए कैसे इतने सारे लोटस पानी के ऊपर तैर रहे हैं। आप सबको यह पिक्चर देखकर लग रहा होगा कि यह तो कोई पेड़ नहीं है। आपने देखा कि हमें पेड़ों से कितनी सारी चीज़ें मिलती हैं। यह भी उसी का एक उदाहरण है। कटहल का पेड़, जिसे हम जैक ट्री भी कहते हैं, इस पेड़ का इस्तेमाल काफ़ी सारी चीज़ें बनाने में किया जाता है। क्योंकि इस पेड़ की लकड़ी इतनी अच्छी होती है, इस पेड़ का इस्तेमाल फर्नीचर बनाने में किया जाता है और घर बनाने में भी किया जाता है। इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि कैसे कटहल के पेड़ की लकड़ी वीणा बनाने में इस्तेमाल की जा रही है। वीणा एक इंडियन इंस्ट्रूमेंट है।
और कई सारे छोटे छोटे पौधे घर सजाने में भी काम आते हैं। देखिए इस पेज पर कितने सारे पौधे हैं। स्नेक प्लांट, इस प्लांट की पत्तियाँ देखिए कैसी हैं, ये कैसे घूम रही हैं। अगर आप इस प्लांट की पत्तियों को देखेंगे तो आपकी समझ में आ जाएगा कि इसे स्नेक प्लांट क्यों कहते हैं। इस प्लांट की पत्तियाँ बिल्कुल सांप ही की तरह दिखती हैं। और इस पेज पर हमारे पास है एलोवेरा और रोजमेरी। ये दोनों ही प्लांट दवाइयाँ बनाने में तो काम आते ही हैं, लेकिन हमारा घर सजाने में भी काम आते हैं। अफ्रीकन वॉयलेट्स, ये सुंदर पौधा आपके घर की शान बढ़ा देगा। इस पेज पर है पीस लिली और यूकेलिप्टस। ये दोनों ही पौधे हवा साफ करने में मदद करते हैं और हमारी सेहत को बहुत फ़ायदा पहुंचाते हैं। और इस सब के साथ साथ ये हमारे घर को सुंदर भी बनाते हैं। क्या आप सब इनमें से किसी पौधे को पहचान पाए? आप सबने ये पौधे अपने घर के आसपास भी देखे होंगे या फिर इन सब का नाम तो सुना ही होगा। ये सारे पौधे हमारी रोज़ के जीवन में बहुत मदद करते हैं। साफ हवा देने के साथ साथ यह हमें खाने की चीज़ें, दवाइयाँ, सजावट का सामान और भी बहुत सी चीज़ें देते हैं। तो ये थे हमारे प्यारे पौधे।